गुड आफ्टरनून एवरीवन, मेरा नाम है अभिषेक गौरहा और स्वागत है आप सभी का हमारे MCQ SERIES में, जिसमें हम CURRENT AFFAIRS को एमसीक्यूज़ के माध्यम से समझने की कोशिश कर रहे हैं। समय हो रहा है दो बज के पचपन मिनट और आप सभी के लिए खुशखबरी है, प्रीलिम्स का रिजल्ट आ चुका है। आशा करता हूं आप सभी अपनी तैयारियां अच्छे से कर ही रहे होंगे। आप लोगों के लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारे इंस्टीट्यूट में मेंस की टेस्ट सीरीज़ हमने शुरू की है। आप इसके लिए वॉक इन करके भी अपने आप को एनरोल कर सकते हैं और चाहें तो कॉल करके भी कांटेक्ट कर सकते हैं या टेलीग्राम से भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारी टेस्ट सीरीज़ का मैं एक ओवरव्यू आपको दे देता हूँ। टेस्ट सीरीज़ हमारी होगी टॉपिक वाइज, जिसमें 15 से 17 क्वेश्चन पेपर्स होंगे। लास्ट के जो दो या तीन, आई थिंक तीन जो क्वेश्चन पेपर होंगे वो फुल लेंथ होंगे, जो आपको रियल माहौल देंगे, जो आपके एग्जाम में आपको फेस करना होगा, ठीक है। और टेस्ट सीरीज़ का फीस है 1500। बहुत ज़्यादा फीस नहीं है, बहुत नॉमिनल फीस में हम चाहते हैं आप लोगों को वो प्लेस प्रोवाइड करना जहाँ पे आप अपनी मेहनत को खुद से भी आकलन करें। और यहाँ हमारे जो सेलेक्टेड, अ, पिछले एग्जाम्स में पोस्टेड जो हमारे, अ, स्टूडेंट्स हैं वो भी उन आंसर शीट को चेक करेंगे और आपको आपकी गाइडलाइंस देते रहेंगे, ठीक है। हम चलते हैं हमारे MCQ SERIES में और आज का हमारा टॉपिक होगा छत्तीसगढ़ और इंडिया मिसलेनियस। हम ऐसे कोई टॉपिक वाइज आज नहीं करेंगे, आज हम मिसलेनियस क्वेश्चंस को डील करेंगे, ठीक है। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, Which of the following was showcased by Chhattisgarh government in the Republic Day parade of 26th January 2022? आपको पता है हाल ही में राजपथ में हमारा रिपब्लिक डे मनाया गया है, तो उसमें झांकियां आती हैं। तो आपको ये बताना है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की तरफ से कौन सी झांकी इस बार राजपथ में आई थी। ऑप्शन है आपके पास में गौर डांस, दमनच नृत्य, ग्राम गोठान, गोधन न्याय योजना या फिर नरवा गरवा घुरवा बाड़ी। तो आपको पता होना चाहिए हमारा जो इस साल का परेड था, जो झांकी थी, उसमें हमने ग्राम गोठान को वहां पे चरितार्थ करने की कोशिश किया है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, where is Independence Day celebrated every year on fifteenth of August. अब आप लोगों को ये क्वेश्चन देख के लग रहा होगा कि ये कैसा क्वेश्चन है, लेकिन कुछ एक स्टूडेंट से मैं मिलता हूँ, उन, उनको बेसिक डिफरेंस नहीं पता होता है।
कि हम इंडिपेंडेंस डे कहाँ मनाते हैं और रिपब्लिक डे हम कहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं, ये बेसिक डिफरेंस उनको नहीं पता होता। तो ये छोटी-छोटी चीज़ों को आपको गौर करते हुए चलना है। जैसे कि आपको पता है पिछला क्वेश्चन जो था रिपब्लिक डे परेड का, रिपब्लिक डे परेड जो है वो आपका हमेशा सेलिब्रेट किया जाता है राजपथ न्यू दिल्ली में, और जो इंडिपेंडेंस डे है उसको सेलिब्रेट किया जाता है, बताएंगे आप कहाँ पे किया जाता है, राजपथ में, Delhi fort, Red Fort of Delhi, Rashtrapati Bhavan या पुराना किला। तो इसका आंसर हो जाएगा रेड फोर्ट दिल्ली। तो आप लोगों को ये डिफरेंस पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। On which day India will observe Partition Horror Remembrance Day every year? Partition Horror Remembrance Day, हाल ही में नरेंद्र मोदी जी ने इसकी घोषणा की है कि हम एक पर्टिकुलर डेट को हर साल पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे के नाम से मनाएंगे। तो आपको ये बताना है कि ये कौन सा है, थर्टीन्थ अगस्त, फोर्टीन्थ अगस्त, फिफ्टींथ अगस्त या फिर सिक्सटीन्थ अगस्त। इसका क्लियर कट आंसर है fourteenth of August. Fourteenth of August को हम अब से हर साल partition horror remember remembrance day के नाम से ऑब्जर्व करेंगे। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन हमारा है, who amongst the following has recently become the person with maximum grand slam titles. अब देखिए, यही क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपका टच किया था जो स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन है उसके प्रीलिम्स में। उसमें ये पूछा गया था जो चार ग्रैंड स्लैम्स हैं उनके ईयर ऑफ ओरिजिनेशन से आपको क्वेश्चन आए थे, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको जमाना था। उनके ओरिजिनेशन ईयर में मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने वहां पे गलती किया है की है, जो एक साल में उनका क्रोनोलॉजी होता है, जो जनवरी, मई, फिर सितंबर, ऐसा उनका जो क्रोनोलॉजी होता है ग्रैंड स्लैम्स का, उससे अरेंज करके वो आ गए और वहां पे उनका आंसर हो गया गलत। तो आपको इसीलिए इससे मिलता हुआ जुलता क्वेश्चन अभी ये है, Who amongst the following has recently become the person with maximum Grand Slam titles? इसका, इसका आंसर है, पहले इसके ऑप्शंस देख लेते हैं हम। पहला है नोवाक जोकोविच, दूसरा है डैनियल मेडवेडेव, तीसरा है राफेल नडाल या फिर चौथी है एशले बार्टी। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि हाल ही में राफेल नडाल ने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत करके इतिहास रचा है। इतिहास उसने ऐसा रचा है कि अब वो, सॉरी, हाँ, राफेल नडाल ने जीत करके इतिहास रचा है और इतिहास ऐसा रचा है कि अब वह दुनिया में ग्रैंड स्लैम टाइटल्स जीतने वाला वह व्यक्ति है जो जिसने मैक्सिमम ग्रैंड स्लैम टाइटल्स जीते हैं। और उसने ये कब किया है? जनवरी में जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ है उससे जीत करके उसने ये कारनामा किया है। ठीक है, तो हम थोड़े से फैक्ट्स देख लेते हैं ग्रैंड स्लैम्स के बारे में।
ग्रैंड स्लैम्स जो है उसको हम कैलेंडर स्लैम्स भी बोलते हैं, ये टेनिस टूर्नामेंट्स होते हैं, कैलेंडर स्लैम भी कहा जाता है और साथ में इसे हम कहते हैं कैलेंडर ईयर स्लैम भी बोला जाता है, ठीक है। वही मैं आपको जो बता रहा था, आपको ये याद रखना है, अभी जैसा क्वेश्चन प्रीलिम्स में पूछा था उसके बाद में ऑब्वियसली आपको पता है आने वाले जो एग्जाम्स व्यापम के हैं, HOSTEL WARDEN, PATWARI, revenue inspector, ये सारे जो एग्जाम्स हैं कहीं ना कहीं वो आइडियाज लेंगे ही। पीएससी का जो प्रीलिम्स का एग्जाम्स हुआ था उससे आइडियाज लेंगे। तो अगर वो आपसे ये पूछ सकता है कि ग्रैंड स्लैम जो एक, अ, टूर्नामेंट्स होते हैं उसका ओरिजिनेशन कब कब हुआ था, उसके क्रोनोलॉजी पूछ सकता है, तो आपसे ये भी बिल्कुल पूछा जा सकता है कि साल में खेले जाने वाले जो, अ, ग्रैंड स्लैम्स हैं उनका क्रोनोलॉजी कैसा होगा। तो आप ये समझिए, इसका क्रोनोलॉजी हमको देखना है। सबसे पहला होता है साल में ऑस्ट्रेलियन ओपन, और इसी ऑस्ट्रेलियन ओपन को जनवरी 2022 में जीत करके राफेल नडाल ने इतिहास रचा है। तो राफेल नडाल का भी नाम आपको याद होना चाहिए। दूसरा है आपका, दूसरा होता है साल में फ्रेंच ओपन जो होता है मई जून के टाइम पे। तीसरा होता है आपका विंबलडन ओपन जो होता है जून जुलाई के टाइम पे, और फाइनली लास्ट में होता है यूएस ओपन जो होता है अगस्त सितंबर के टाइम पे, ठीक है। अब इसके बाद में हम कुछ एक फैक्ट्स और देख लेते हैं। हम ये देख लेते हैं कि कोर्ट्स, कोर्ट्स के बारे में भी, टाइप ऑफ कोर्ट्स के बारे में भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मतलब मैं, मेरा कहना यह है, आप किसी भी टॉपिक को अगर कवर कर रहे हैं तो उसको कोशिश कीजिए हॉलिस्टिकली, कॉम्प्रिहेंसिवली कवरेज करें उसका। ऐसा नहीं कि थोड़ा-थोड़ा सा पढ़े और आगे बढ़ गए। अगर आप किसी टॉपिक को पढ़ रहे हैं, आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है, तो उसके बारे में सारे फैक्चुअल डेटा को आप याद रखेंगे। किसी भी एग्जाम में आप जाते हैं, फैक्चुअल डेटा अगर आपका कवर है, आपको उसके पीछे का जो हिस्ट्री है वो आपको पता है, क्यों होता है, ये सारी चीज़ें पता है, तो फिर आपको किसी भी एग्जाम से ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं होती है, है ना। तो हम देखते हैं कि टाइप ऑफ कोर्ट्स कैसा है। तो जो ऑस्ट्रेलिया में जो खेला जाता है वो है हार्ड कोर्ट। अब ये हार्ड कोर्ट क्या होता है, या तो ये असफल्ट का बनाते हैं, आपको पता होगा एसफाल्ट क्या है, हो सकता है मेरे, मेरी स्पेलिंग में मिस्टेक होगा, मैं, और एक एसफाल्ट का बना सकते हैं या फिर इसको कंक्रीट का भी बनाया जाता है, ठीक है। तो ये जो कोर्ट्स हैं, ये ऑस्ट्रेलिया का जो कोर्ट है ये हार्ड कोर्ट है, यूएस का जो कोर्ट है वो भी हार्ड कोर्ट है, आपका फ्रेंच का जो, अ, कोर्ट है वो क्ले का कोर्ट है। तो आपको ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा कोर्ट है, इनमें से कौन सा ग्रैंड स्लैम है जो क्ले कोर्ट पे खेला जाता है, तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे फ्रेंच ओपन। इसके बाद में आपको पता है ग्रा-, विंबलडन में जो फ्रे-, अ, ग्रैंड स्लैम खेला जाता है वो ग्रास के कोर्ट पे खेला जाता है। तो आपसे ऐसे क्वेश्चन भी फ्रेम किया जा सकते हैं कि कौन सा ऐसा ग्रैंड स्लैम है जिसको ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है, कौन सा ऐसा ग्रैंड स्लैम है जिसको क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। तो ये सब चीज़ों के लिए आपको रेडी रहना है, ठीक है। इसके बाद में हम देख लेते हैं, जैसा कि आपसे अभी क्वेश्चन पूछा था क्रोनोलॉजी ओरिजिनेशन का, तो हो सकता है आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग में ईयर वाइज भी पूछ सकता है, है ना। तो हम लोग ईयर वाइज देख लेते हैं। जो विम्बलडन है वो ओल्डेस्ट ग्रैंड स्लैम है, ग्रैंड स्लैम है सॉरी, और ये हुआ था 1880, 1877 में इसका फाउंडेशन डाला गया था, पहली बार 1877 में खेला गया था। दूसरा है आपका यूएस ओपन जिसको 1881 में खेला गया था। तीसरा है आपका फ्रेंच ओपन जिसको 1891 में खेला गया था, ये काट दीजिएगा इसको। और तीसरा है, लास्ट है आपका जो है वो है ऑस्ट्रेलियन ओपन, इसको खेला गया था 1905 में, इसकी शुरुआत हुई थी। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम कौन सा है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि विंबलडन है। कब खेला गया था सबसे पहले, तो अठारह सौ सतासी में खेला गया था, 1877 में। आपसे ये पूछ सकता है कि सबसे न्यूएस्ट जो है, सबसे न्यूएस्ट आपका ग्रैंड स्लैम कौन सा है, तो आपको ये पता होना चाहिए ऑस्ट्रेलियन ओपन है। उसको पहली बार कब खेला गया था, 1905 में खेला गया था। अभी ये ऑस्ट्रेलियन ओपन इंपॉर्टेंट इसलिए है अभी के एग्जाम्स के लिए क्योंकि राफेल नडाल इसको जीत करके अपने मैक्सिमम ग्रैंड स्लैम टाइटल्स का, आ, उन्होंने किताब जीता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, how many grand slam does Rafael Nadal has. ये वही बात है जो मैं आपको बोल रहा था, किसी भी चीज को अगर आप पढ़ते हैं तो उसको कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ना है, ये चीज अपने दिमाग में हम बैठा के चलेंगे, है ना। तो how many grand slam does Rafael Nadal has, 20, 21, 22 और 23। इसका जवाब देंगे आप 20, 21, 22 या 23। इसका डायरेक्ट आंसर है 21। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको स्टार मार्क कर लेंगे। मैं ऐसा उम्मीद कर रहा हूं कि आने वाले जो तीन एग्जाम्स हैं, PATWARI, food inspector, revenue inspector, उनमें से किसी एक में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। मैं उम्मीद कर रहा हूं पर्सनली, बाकी मैं कोई दावा नहीं कर रहा हूं। Who won, अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 6, who won the women's single title at Australian Open on January 2022। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन अभी आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है देख लीजिए, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सी, आ, महिला है जिन्होंने विमेंस सिंगल टाइटल जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन में? बारबोरा क्रेजिकोवा, एशले बार्टे, कैटरीना या फिर ग्रूट। इनमें से वो कौन महिला है जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है विमेंस सिंगल टाइटल? तो इसका आंसर होगा एशले बार्टे, ठीक है। आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं छत्तीसगढ़ के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। ये तो विविध हो गया हमारा नेशनल और इंटरनेशनल CURRENT AFFAIRS का। अब हम देखते हैं छत्तीसगढ़ का क्वेश्चन है, what is Ram Kothi in cultural context of Chhattisgarh? Chhattisgarh की कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में, सामाजिक परिदृश्य में राम कोठी क्या है?
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये अभी CRENT AFFAIRS में चल रहा है। आपको पता है भूपेश सरकार हमारे कल्चरल हेरिटेज को बचाने की कोशिश कर रही है। जो विलुप्त होते हमारे कल्चरल हेरिटेज हैं उनको वापस से प्रचलन में लाने का प्रयास किया जा रहा है हमारी सरकार के द्वारा, इसलिए ये सारे क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एक तो कल्चरल एस्पेक्ट ऑफ छत्तीसगढ़ तो है ही है, हो सकता है आने वाले आगामी जो आपका, अ, स्टेट सर्विसेज हैं, मेंस है, उसमें ये आपको दो नंबर के लिए क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है आपके पेपर नंबर सिक्स में, जिसमें आपको कल्चरल एस्पेक्ट्स ऑफ छत्तीसगढ़ देखने हैं कि राम कोठी आखिर है क्या। तो ऑप्शंस देखते हैं, एक फूड ग्रेन बैंक है, B option B Ram Mandir construction fund at block level, C fund collected by Gram Sabha of every village to be donated for the proposed Ram Van Gaman Marg programme, या फिर डी है local festival of Surguja division on the occasion of Ram Navami. ये कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं, इसको आप इग्नोर करके चलेंगे। तो राम कोठी क्या है? फूड ग्रेन बैंक है, या फिर राम मंदिर के कंस्ट्रक्शन के लिए ब्लॉक लेवल पे जो फंड इकट्ठा किया जा रहा है वह है, या फिर ग्राम सभा द्वारा हर गांव से फंड कलेक्ट करके राम वन गमन मार्ग में योगदान देने के लिए जो फंड कलेक्ट किया जा रहा है वह है, या फिर लोकल फेस्टिवल है सरगु-, सरगुजा डिवीजन में रामनवमी के अवसर पर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आप बताएंगे इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा फूड ग्रेन बैंक। इसका आंसर होगा फूड ग्रेन बैंक। मतलब हमारे जो, अ, छत्तीसगढ़ की कल्चरल एस्पेक्ट्स को देखेंगे आप तो हमारे यहाँ प्राचीन सभ्यताओं में से एक है राम कोठी। इसमें होता ये था, हर गांव में समितियां बना करके एक फूड ग्रेन बैंक बनाया जाता था, जहां पर लोग अपने उनके पास में जो आधिक्य है, फूड ग्रेन्स का जो आधिक्य है, उसको वहां जाकर के जमा कर सकते थे और उसमें से जरूरतमंद लोग उस, अ, अनाज को निकाल सकते थे। इसको अनाज का बैंक बोला जा सकता है, अनाज भंडारण का बैंक बोला जा सकता है। उसमें से जो जरूरतमंद लोग थे वो वहां से आपका, अ, अनाज निकाल सकते थे और बाद में उसमें थोड़ा बहुत जो भी उनको इंटरेस्ट जैसा लगता था वो अनाज मिला करके वो वापस उसमें डाल सकते थे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था और एक बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट था हमारे छत्तीसगढ़ के कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में, इसलिए इस कॉन-, इस क्वेश्चन को यहाँ पे मेंशन किया गया है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, Indu Verma of Baloda Bazar has recently been selected for Pradhan Mantri Yuva mentorship programme is related to which of the following streams. अच्छा, ये बत-, यह क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का मतलब ये है, इंदु वर्मा जो बलौदा बाजार जिले से हैं, उन्हें प्रधानमंत्री युवा मेंटरशिप प्रोग्राम के लिए सेलेक्ट किया गया है। वो कौन सी स्ट्रीम से रिलेटेड हैं? वे, वह ऑथर हैं, या वो स्पोर्ट्समैन हैं, या फिर वो एक माउंटेनियर हैं, पर्वतारोही हैं, या फिर वो एक वैज्ञानिक हैं, साइंटिस्ट हैं। इसका जवाब आपको देना है क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि इंदू वर्मा जो है वो छत्तीसगढ़ से, ठीक है, इसको अपन थोड़ी देर में डील करेंगे, हो सकता है इस पे एक और क्वेश्चन होगा, इसलिए मैं अभी इसको ज़्यादा डिटेल में डील नहीं कर रहा हूँ। इसका आंसर होगा ऑथर, बलौदा बाजार जिले की। अब इसमें से आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एक तो इंदू वर्मा है, दूसरा बलौदा बाजार है, क्योंकि ऐसा भी पूछ सकता है जो ऑथर इंदू वर्मा है प्रधानमंत्री युवा मेंटरशिप प्रोग्राम के लिए सेलेक्ट की गई हैं, वो किस जिले से हैं, ये भी आपसे पूछ सकता है। तो आपको ये भी याद रखना है बलौदा बाजार जिला। दूसरा आपको याद रखना है कि वो एक ऑथर हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, what is Ramkothi culture, ठीक है, ये रिपीट हो गया वही क्वेश्चन, बधाई।